कभी शौचालया नहीं होने पर शादी के दूसरे दिन ही छोड़ा था घर अब उनके ही उपर बनी फिल्म बैतुल जिले की इस महिला ने ससुराल में शौचालया नहीं होने के कारण शादी के दूसरे दिन ही ससुराल छोड़ कर माई के चली गई थी बाद में शौचालया बनने के बाद वापस लौटी थी बैतुल, मुहम्मद अजहरुद्धी, महिंद्य सिंध धूनी, फोगड सिस्टर, सचिन तिंदूल करके अब आप बैतुल जिले की एक महिला पर आधारित फिल्म जल्द रिलीज हो रही है इसमें खास बात यह है कि यह महिला कोई सेलिब्रिटी नहीं है, बैतू जिले की इस महिला ने ससुराल में शौचालया नहीं होने के कारण शादी के दूसरे दिन ही ससुराल छोड़कर माई के चली गई थी, बाद में शौचालया बनने के बाद वापस लौटी थी. प्रधान मंतरी मोधी के स्वच भारत अभियान को लेकर बनाई जा रही है अक्षे कुमार अभिनीत फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा की जिस अनीता की जिंदगी को लेकर लिखी गई आज हम आपको उनकी कहानी बताएंगे. बैतू निवासी अनीता ने बताया कि वह शादी के दूसरे दिन ही ससुराल छोड़कर माई के चले गई थी, इसके बाद फिर शौचालया बनने पर घर आई. जिसके बाद उसे राष्ट्रपती और सुलब इंटनेशन द्वारा भी सम्मानित किया गया. अभीनेत्री और डाइरेक्टर पहुँचे गाउं. फिल्म की अभीनेत्री गूनी पैदने कर और डाइरेक्टर नारायन सिंग सोंवार को मुंबई से बैतू जिले के ब्राम जीटु धना पहुँचे. अनीता नरे से मुलाकात की. इस दौरान अनीता के परिवार के साथ फोटो और वीडियो शूट किये. अनीता के घर बने शौचालय के साथ कूनी ने सेफी भीनी. अनीता ने अभीनेत्री भूनी को शौचालय नहीं होने पर ससुराल छोने की पूरी कहानी बताई. बताया जा रहा है कि फिल्म के डाइरेक्टर नारायन सिंग की फिल्म पर प्रवीन व्यास द्वारा उनकी डाकिमेंटरी से कुछ भाग कौपी किये जाने के आरोप के बाद जीट उढ़ना पहुचे थे. डाइरेक्टर सिंग ने फिल्म को अनीता की सच्ची घटना पर आधारित होना बताया है. प्रवीन व्यास के आरोपों को सिरे से नकार दिया है. सिंग ने इसके लिए अनीता को एक अनुबंत पत्र भी दिया है जिस पर फिल्म के लिए उनकी सहमती मांगी है. अनीता ने सहमती नहीं दी है गुमी ने कहा कि अनीता से मिलकर बहुत खुश है अनीता के साहस का वह सम्मान करती है फिल्हाल आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया